श्री गंगा नगर जिले में केसर सिंगपुर से लालपुर अस्तित डेरे में जा रही बस एक सड़क हाथसे का शिकार हो गई है बता दे कि ये सड़क हाथसा पदमपुर्ण के ग्राव 11 E.E.A के पास हुआ है तो घटना ग्रस्त बस में 25-30 लोग सवार थे जो कि रादा स्वामी डेरा प्यास से जुड़े हुए बताय जा रहे है वहीं इस सड़क हाथसे में करीब 5-6 लोगों को गंभीर चोटे आई है जिनने बीच बयाला CHC में प्रात्मे को उप्चार के बाद श्री गंगा नगर रफेर कर दिया गया है इस हाथसे की सूचना मिलते ही CEO संजीव चोहान घटना स्थल पर पहुचे और घटना की वरिस्तिष जानकारी लिए प्राप्त जानकारी के अनुसार इस हाथसे के बाद बस छोड़ कर ड्राइवर मौके से फरार हो गया है जिसकी तलाश जारी है श्री गंगा नगर से मंजीत सिंग की रिपोर्ट